केरल में एक चलती हुई ट्रेन में एक महिला के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया है। दरअसल ट्रेन में जो अमृता एक्सप्रेस चलती है, उसमें मॉर्निंग के टाइम में एक महिला के साथ छेड़छाड़ होती है और छेड़छाड़ करता है एक अधेड़ व्यक्ति जो उसी ट्रेन में महिला के साथ सफ़र कर रहा था और सफ़र के दौरान महिला के साथ वह महिला को गलत तरीके से छूता है, जिससे महिला विरोध करती है। विरोध करती है तो अगले ही स्टेशन पर वहां पुलिस आ जाती है और अधेड़ व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेती है। ऐसा मामला ट्रेन में जो हुआ वह केरल का मामला है। दरअसल दोस्तों, अगर वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आप लोगों के इस सब्सक्राइब और लाइक से मेरा हौसला और ज़्यादा बढ़ेगा। तो मैं बता देता हूं कि यह जो सच्ची घटना है, ये एक सच्ची कहानी है, यह है केरल की। केरल में जो अमृता एक्सप्रेस चलती है, उसमें सुबह सुबह जो मॉर्निंग का टाइम होता है, उसमें एक महिला थी जो अलवा की अलवा से वर्कला जा रही थी। उसी समय उसी ट्रेन में एक व्यक्ति था जो कोडी को जो कोझिकोड का रहने वाला था, वह भी एर्नाकुलम से तिरुवल्ला जा रहा था। यानी कि दोनों ही सुबह सुबह उस ट्रेन में सफर कर रहे थे। ट्रेन में जो व्यक्ति था वह महिला के साथ ही कुछ ही गलत करता है, यानी उसे गलत तरीके से छूता है, तो महिला इस चीज का विरोध करती है। पुलिस जो होती है वह अगले स्टेशन पर मिल जाती है। महिला है वह चीखती चिल्लाती है, तो महिला की चीख चिल्लाहट सुनकर के पुलिस वहां आ जाती है और जो अधेड़ व्यक्ति होता है उसको गिरफ्तार कर लेती है। उसे कोटायम जो रेलवे स्टेशन है वहां की पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। वहां से उसे पुलिस स्टेशन ले जाया जाता है। पुलिस स्टेशन ले जा करके उसके साथ पूछताछ की जाती है, लेकिन वह व्यक्ति एक अधेड़ व्यक्ति था जिसकी उम्र ज़्यादा थी। लेकिन कहते हैं ना कि उम्र से कितनी भी हो, लेकिन जब मन में कुछ काला हो तो कुछ भी हो सकता है। वही काम उस व्यक्ति का था। उसने भी ऐसा ही किया कि एक महिला दिखी ट्रेन में और उसके साथ उसने गलत तरीके से छुआ, लेकिन महिला को वो चीज बर्दाश्त नहीं हुई और उसने विरोध किया और विरोध किया तो वह चीखती चिल्लाई। तो जब कोटायम रेलवे स्टेशन आया वहाँ पर जीआरपी की टीम खड़ी थी। जैसे ही महिला की चीख चिल्लाहट कोट्टायम रेलवे स्टेशन की पुलिस को सुनती है, पुलिस तुरंत ट्रेन में चली जाती है, लेकिन आरोपी है वो उस स्टेशन पर नहीं पकड़ा जाता है, क्योंकि ट्रेन है वो कोट्टायम रेलवे स्टेशन से आगे निकल जाती है। इससे पुलिस है वो उसे गिरफ्तार नहीं कर पाती है। जैसे ही जो पुलिस, जो आरोपी था, वो जो ट्रेन थी वो चलती गई कोट्टायम से चल कर के ट्रेन कोयम, जो कोयमकुल्ला है वहां चली जाती है और कोयमकुल्ला में ट्रेन से आरोपी को पुलिस है वह उतार लेती है और उसे रेलवे स्टेशन, जो पुलिस स्टेशन है रेलवे का, वहां जो कोट्टायम है वहां ले जाती है। वहां ले जा करके उसके साथ पूछताछ करती है, थोड़ी सख्ती से पेश आती है, तो जो व्यक्ति होता है वह अपना जुर्म है वो कबूल लेता है, क्योंकि उसने सुबह सुबह सात बजे जो ट्रेन थी वो कोलायम रेलवे स्टेशन पहुंच जाती है और वहां पर कोलायम जो रेलवे स्टेशन था वहां पर पुलिस है वो आरोपी को उतार लेती है और उससे उतार करके वहां कोट्टायम जो रेलवे स्टेशन था वहां ले गई और वहां के साथ पूछताछ करती है। पूछताछ भी इतनी सख्ती से करती है कि आरोपी है वो मुजरिम अपने आप को मान लेता है, क्योंकि दोस्तों वह काम ही उसने ऐसा किया था कि सुबह सुबह का टाइम महिला है वो महिला है वो अलवा से वर्कला जा रही थी और जो आरोपी था वह एर्नाकुलम से तिरुवल्ला जा रहा था, यानी दोनों ही उसी ट्रेन में सफर कर रहे थे। लेकिन जैसे ही मौका मिला अधेड़ व्यक्ति को, उसने महिला को गलत तरीके से छुआ और ऐसे जगह छुआ जहां महिलाएं इस चीज का विरोध करती ही है, क्योंकि अगर ट्रेन में भीड़ भाड़ हो और छुआ जाए तो महिलाओं को सबको पता होता है कि ये तो भीड़ भाड़ का है, लेकिन एक अलग तरीके से छूना हर किसी को बर्दाश्त नहीं होता है। और यही काम उस अधेड़ व्यक्ति ने किया। उसने महिला को अलग तरीके से छुआ और महिला ने इस चीज का विरोध किया विरोध किया और उसके बाद जैसे ही पुलिस से जो रेलवे स्टेशन था वहां पहुंची तो वहां आपको पता है कि स्टेशन पर जीआरपी की टीम होती है, वहां जीआरपी के जवान रहते हैं। जैसे ही ट्रेन आई, चीखती चिल्लाने की आवाज आई, जीआरपी के जो जवान होते हैं वह इसी चीज के लिए खड़े रहते हैं कि ट्रेन में कुछ ऐसी वारदात न हो जाए जिससे कि हमें कोई नुकसान हो सके, किसी व्यक्ति को नुकसान हो सके या कोई भी ऐसी घटना न हो जाए, इसीलिए वो तैनात रहते हैं। जैसे ही ट्रेन से आवाज आई, चीखने चिल्लाने की, तो वह जो जीआरपी की जो टीम थी वो तुरंत रेलवे में यानी ट्रेन में घुस गई, जो अमृता एक्सप्रेस थी उसमें, और जाकर के देखा तो मामला कुछ गड़बड़ था। वहीं महिला ने पूरी आबिती बताई कि यह अधेड़ व्यक्ति मेरे साथ ही सफर कर रहा था, इसने मुझे गलत तरीके से छुआ तो मैंने विरोध किया तो यह व्यक्ति मुझे डराता है, धमकाता है। लेकिन फिर भी महिला है वो डरती नहीं है, वह चीखती चिल्लाती है तो पुलिस जीआरपी की आ जाती है और जो अधेड़ व्यक्ति होता है उसे कोट्टायम रेलवे स्टेशन पर गिरफ्तार नहीं कर करके, क्योंकि कोट्टायम से आगे निकल जाती है ट्रेन तो वहां गिरफ्तार नहीं होता है वह, और उसके बाद वह कोयमकुल्ला जो रेलवे स्टेशन है वहां ट्रेन रुकती है और वहां से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसे जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया जाता है। तो दोस्तों, जो ट्रेन है उसमें ऐसी वारदातें होती है, लोग हैं वो ऐसा सोचते नहीं है कि हम सफ़र कर रहे हैं तो हमारा सफ़र है वो सेफ रहना चाहिए। लेकिन कई कई लोग ऐसे भी होते हैं जो ऐसी वारदातों को अंजाम दे देते हैं, उन्हें ये पता नहीं होता है कि आगे होना भी क्या है, लेकिन कुछ सोचते नहीं है क्योंकि उनका काम ही कुछ ऐसा होता है। कहते हैं ना कि दिमाग की जो सोच होती है वह इतनी ही रहती है, जितना दिमाग होता है उतनी ही बड़ी सोच होती है। तो कई लोगों की सोच बड़ी होती है तो कई की छोटी भी होती है, और जो छोटी सोच के लोग हैं वही ऐसा काम करते हैं, वही ऐसी वारदातों को अंजाम देते हैं। उनको अंजाम की परवाह नहीं होती है, वो लोग सिर्फ अपना स्वार्थ देखते हैं, अगर मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो जेल की सलाखों के पीछे जाना है। तो दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और यह भी बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है। दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना।